कि मारो मुझे मारो मुझे मारो जी हाँ दोस्तों आज मैं फिर आपके लिए ऐसे ही मज़ेदार फणी वीडियो लाया हूं जिसे देखने के बाद आप कुछ ऐसा बोलोगे मज़ाया तो चले शुरू करते हैं इस वीडियो को देखो इसमें दोनों बंदा फोन पर किसी से बात कर रहा था फिर वहीं को तीसरा बंदा आकर दोनों की पैंट की टक्टी रसे से बांद देता है और फिर कुछ ऐसा करता है अब इस वीडियो के देखो इसमें यह बंदा आ गया कर फोटो खिच रहा था लेकिन जैसे यह बंदा फोटो किलिक किया तो सब लोग वहीं किलिक हो गया सब्सक्राइब कर दोनों जी तुम टट्टी करके आये तुमने कुला कर यह अड़ी तेरे मूंपे चपेड़ा मारूंगा पिच्वाड़े से एकता हूं मूंसे नी पिच्वाड़ा दोके आया हूं समझी ज्यादा बोलेगी ना साड़ी एगली वारत पिच्वाड़ा वी इसमें दुल्हा अपनी दुल्हन के साथ एक कमरे में बैठा था इतने में कोई बाहर से आकर उसके जूते चुरा लेता है और भाग जाता है फिर उसके बाद दुल्हा नागिन डांस करने लगता है अब बस भी करो भाई जूते ले गया दुल्हां थोड़ी ले गया जो ऐसे रो रहे हो भाई अब सहर वया गली में सोचाले तो होता ही है वैसे यहाँ भी तीर का निसान देखर सोचाले लिखा था लेकिन आसपास कहीं कोई सोचाले नेजर नहीं आ रहा है तो सोचाले क्या खाक लिखा है मतलब यार लोग कुछ भी कर देते हैं अब दोस्तो एक रेलवे पटरी बनाने में कितना सारा समय लगता यह तो आपको पता ही होगा लेकिन ऐसे हमारे इंजिनियर कुछ ऐसे काम कर जाते हैं जिनकी जितनी तारिफ की जाए उतना ही कम है यह देखो दोस्तो इस फोटो को देखने पर समझ ही नहीं आता कि गलती किसने की ताकि पहले पटरी बना या पहले खंभा गाड़ा गया खर जो भी हो इसको बनाने वाला कोई महान इंजिनियर ही होगा अब यह भाई सहीब को बहुत बड़ा इंजिनियर बनना था इसके लिए इसे जहां भी टाइम मिलता था वहीं काम करते थे फिर गया इतनी मेहनत करने के बाद आखिरे इंजिनियर बन ही जाता है अब इंजिनियर बनने के बाद भाई सहीब को सीड़ी बनाने का मौका मिला, तो कुछ ऐसा बना डाला, फिर भाई सहीब को सीड़ी ठीक करने का मौका दिया, तो आओ भाई सहीब ने टेर ही कर दी, फिर भाई सहीब को आखरी बार सीड़ी बनाने का मौका दिया, तो घर के लगी आपको मज़ा आया तो ठोको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो कि आगे भी ऐसी वीडियो आती रहेगी तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में